आप सभी से सबसे पहले हाथ जोड़ के माफी मांग लेता हूं, क्योंकि मेरी ये वीडियो कई सारे लोगों को चुभने वाली है। अगर आप लंबी अवधि के लिए कहीं पर भी अपने पैसे को निवेश कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो Mutual Fund से बेहतर कोई भी चीज नहीं है। मगर उसके बावजूद भी आपने देखा होगा मार्केट में इसके बारे में कोई इतनी बात नहीं करता है। कहीं पर भी आप बैंक में जाते हैं या कि एलआईसी में जाते हैं तो आपको रिकमेंड करते हैं, सर एलआईसी की पॉलिसी ले लीजिए या पीपीएफ करवा लीजिए, एफडी करवा लीजिए, ये यूलिप प्लान ले लीजिए, गारंटी प्लान ले लीजिए, बेटी के नाम पे ये प्लान ले लीजिए। तो एज वहां पर Mutual Fund का जिक्र क्यों नहीं किया जाता? सबसे लास्ट में जब उनको लगता है कि कस्टमर अब हाथ में ही नहीं आने वाला है, तब आपको क्या होता है, वो Mutual Fund के बारे में बता दें। उसके पीछे सबसे बड़ा कारण होता है भाई कमीशन। वहां पर कमीशन भारी देखने को मिलता है। भारी का मतलब दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस तीस परसेंट तक कमीशन देखने को मिल जाता है। मतलब कि आप एक लाख रुपए की अपनी कोई पॉलिसी करवा रहे हैं तो हो सकता है तीस हजार रुपए तो वहां पर कमीशन देखने को मिल जाए। बट Mutual Fund के अंदर कितना कमीशन होता है वो आज मैं आपको खुल के बताऊंगा और मैं मेरी ब्रोकरेज रिपोर्ट भी आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से यहां पर इस इंडस्ट्री के अंदर वही लोग आ सकते हैं या तो जो बदलाव करना चाहते हैं अपने समाज के अंदर या घर घर Finance की एजुकेशन पहुंचाना चाहते हैं, या दूसरे वो व्यक्ति जिनका पहले से कोई व्यापार चल रहा है, काम चल रहा है, वहां से उनकी आमदनी आ रही है और उसके साथ साथ अपने इंटरेस्ट के ऊपर काम कर रहे हैं। आज मेरी ब्रोकरेज रिपोर्ट भी आपको दिखाऊंगा कि आखिर मुझे किसी को अगर मैं Mutual Fund के बारे में बताता हूं तो कितना कमीशन देखने को मिलता है। एसेट प्लस के अंदर आया, मंथली वाइज यहां पर मेरी रिपोर्ट आ चुकी है कि नवंबर में, अप्रैल में, मार्च में, जनवरी में मुझे कितना कमीशन आया। लेटेस्ट जनवरी 2024 की बात करते हैं तो मुझे कमीशन जो आया है भाई चार सौ उनचास रुपए टोटल आप यहां पर दिखाई दे रहे हैं। अब आप कहोगे सर चार सौ उनचास रुपए में आपका कैसे काम चलता है? भाई मैं पहले भी बता चुका हूं, मेरे और बिजनेस है, मैं उन बिजनेस से अच्छा पैसा कमा रहा हूं। मेरा इस चैनल का मकसद और Mutual Fund का मकसद ये है कि घर घर तक निवेश पहुंचे, क्योंकि मैं सब्जी मंडी में जाता हूं, वहां पर एक साठ साल की बुजुर्ग महिला जो है वो सब्जी बेच रही है, कहीं पर कोई गोलगप्पे वाला भाई है, कोई नाई का काम कर रहा है, कोई मजदूर है। तो पैसे वालों का पैसा बन रहा है, बहुत अच्छी बात है, मगर मेरा मकसद ये है कि यहां तक ये चीजें पहुंचनी चाहिए। क्या जो साठ साल की एक महिला सब्जी मंडी में सब्जी बेच रही है, क्या उसने पिछले तीस चालीस सालों के अंदर पैसा नहीं कमाया होगा? भाई कमाया होगा, मगर उसको कोई बताने वाला नहीं था कि ताई जी आप अगर ये छोटी छोटी पाँच सौ सात सौ हजार रुपए आप बचाइए, पंद्रह बीस सालों के बाद उनके पास इतनी ग्रोथ हो जाती है कि आज उनको एक काम ना करना पड़ता। हाँ, अपने इंटरेस्ट के लिए चाहे आप तमाम उम्र तक काम करें, नो डाउट, मगर मजबूरी के लिए काम ना करना पड़े, ये मेरा मकसद था भाई। तो यहां पर अब रिपोर्ट देखते हैं क्लाइंट के साथ कितना मिलता है। अगर आप एक हजार की SIP करते हैं ना तो मुझे कितना कमीशन आएगा बताता हूं। एक मैक्सिमम एक परसेंट तो है ही नहीं भाई, क्या था आधा परसेंट कमीशन मिलता हो, पॉइंट सत्तर परसेंट, मैं एक परसेंट पकड़ के चल पड़ता हूं।
आप एक हज़ार की अगर SIP शुरू करते हैं मेरे द्वारा तो उससे मुझे एक परसेंट कमीशन मिलेगा, मतलब एक हज़ार का हो गया एक परसेंट दस रुपए, और वो दस रुपए भी डिवाइड बाय बारह, मतलब एक रुपये महीने का भी नहीं पड़ा, एक रुपये मंथली मुझे मिलता रहेगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये मेरे क्लाइंट है, जैसे नाम लिखा गया सुमित। सुमित जी का पोर्टफोलियो अभी तक दो लाख इकतालीस हजार रुपए का हो चुका है और इस महीने मुझे दो लाख इकतालीस के पीछे भाई सिर्फ एक सौ अस्सी रुपए ब्रोकरेज आई है। यहाँ पर इस तरीके से सारे के सारे इन्वेस्टर आप देख पा रहे हैं, जैसे अजीत जी हैं, अजीत सिंह यहाँ पर उन्होंने अभी तक SIP के द्वारा एक एक हजार की SIP चलती है, बीस हजार की निवेश कर चुके हैं और इस बीस हजार के पीछे मुझे चौदह रुपए कमीशन आया है। यहाँ पर आप गौर से देख सकते हो। तो ये सबसे बड़ा कारण होता है भाई जिस वजह से आपको Mutual Fund रिकमेंड नहीं किया जाता है। अब आप कहोगे क्या सर Mutual Fund डिस्ट्रीब्यूटर पैसा नहीं कमाता? कमाता है भाई पैसा। मेरा मानना यह है कि जैसे अंबानी जी बोलते हैं, एक आदमी से सौ रुपए कमाना मुश्किल है, मगर एक आदमी से एक रुपए कमाना आसान है। तो यहाँ पर भाई इन्वेस्टमेंट आज मेरा चार सौ रुपए कमीशन है, यहाँ पर ये हजारों में भी होगा, लाखों में भी होगा, बट वो कहाँ कब होगा, जब एयूएम बोलते हैं असेट अंडर मैनेजमेंट, जब मेरे अंडर में मान लीजिए दस करोड़ का बिजनेस हो गया, किसी ने दो हजार की SIP, किसी ने बीस हजार रुपए की की, तो जब जाके पचास साठ हजार रुपए हमें भी आने लग जाएंगे। कहने का मतलब है कि काफी सारे इन्वेस्टर को यहाँ पर लाके उससे वहां पर छोटा सा कमीशन आके यहाँ पर भी एक कंपाउंडिंग होता हुआ दिखाई दे जाएगा। तो ये कारण है कि जब आपको Mutual Fund नहीं बताया जाता, उनको पता है यार Mutual Fund के बारे में अगर बता दिया क्या कमीशन देखने को मिलेगा, तो ये सबसे बड़ा कारण है। तो भाई मैं आपको आज इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहता हूं, मैं ये आपको विश्वास दिला सकता हूं, मैं अपने कमीशन के लिए आपको कभी भी कोई चीज गलत रिकमेंड नहीं करूंगा। कई बार एजेंट के चक्कर में होता है ना, यार मैं इनको ये स्कीम दे देता हूं, इसमें मेरा ज्यादा कमीशन मिलेगा। मैं यहाँ पर कमीशन के लिए आया ही नहीं हूं भाई, मैं मिशन के लिए आया हूं, मेरा मिशन है यहाँ पर। और ये भी मेरे पीछे की एक इंटरेस्टेड कहानी बताता हूं, मैं Mutual Fund डिस्ट्रीब्यूटर कैसे बना। मैं 2015 से Stock Market के अंदर हूं। मुझे अपने, मैं जितना Finance नॉलेज पढ़ता हूं उसे शेयर करने में मुझे मजा आता था, क्योंकि उससे मेरी नॉलेज बढ़ती थी। तो मैंने ऐसे काफ़ी सारे लोगों के Mutual Fund के अकाउंट क्रिएट करवाए हैं। किसी आप जैसे भाई ने मुझे रिकमेंड किया कि भाई आप अपना लोगों को समय दे रहे हो, टाइम दे रहे हो, अच्छी चीज़ बता रहे हो, तो एक एग्जाम होता है सेबी के द्वारा, एम्फी के द्वारा, वो एग्जाम आप दीजिए, उसके बाद आप बन जाएंगे Mutual Fund डिस्ट्रीब्यूटर। उससे हमें एक ए आर एन नंबर मिल जाता है। उसका फायदा क्या हुआ कि एक तो मैं सोशल मीडिया के ऊपर खुल के बात कर पाऊंगा Mutual Fund के बारे में, जैसे कि मैं आज कर पा रहा हूं। मैंने वो एग्जाम दिया और वो तीन साल तक ही वैलिड होता है। तो उसके बाद और आप लोगों को रिकमेंड भी कर पाएंगे और जो लोग आपसे जुड़ेंगे उससे कुछ आपको कमीशन भी मिल जाएगा। जैसे कि बता रहा हूँ पॉइंट फाइव परसेंट, पॉइंट सत्तर परसेंट कमीशन, वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। ये मेरा कारण था Mutual Fund डिस्ट्रीब्यूटर बनने का। हर तीन साल के बाद वो एग्जाम जो है हमें देना पड़ता है, दोबारा से फिर लाइसेंस जो है वो रिन्यू हो जाएगा। इस तरीके से सिस्टम काम करते हैं। तो आज की वीडियो देखने के बाद आपको पता चल गया होगा कि क्यों मार्केट के अंदर हर जगह ऐड तो देखिए Mutual Fund सही है, सही है, सही है, कौन सा सही है, कहां पर करें। अगर आपको इसके बारे में पूरी नॉलेज है तो भाई डायरेक्ट जाओ आप एप्लीकेशन के द्वारा। अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप किसी भी एडवाइजर, बढ़िया एडवाइजर जो भी आपको लगता है उस एडवाइजर के द्वारा आप जाएं और अपनी SIP के कंटिन्यू रखें जो कि आपको गाइड करेगा। क्योंकि जब अब तो मार्केट प्लस चल रही है, जब मार्केट गिरेगी तो आपका हौसला भी डाउन होगा, यार मेरा पैसा नेगेटिव हो गया, क्या करूं, निकलवाऊं या और डालूं। तो वहां पर एडवाइजर आपकी मदद करेगा कि सर ये सिर्फ शोर है, मगर लंबे अवधि के अंदर यहीं पर आपको ग्रीन कैंडल भी देखने को मिलेगी। और अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो ये मेरी वेबसाइट है सीख ले इंडिया Finance डॉट कॉम, आप इस पे आए, ये इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, इस पे क्लिक करें। सबसे पहले भाई क्रिएट फ्री अकाउंट कर लेना। फ्री अकाउंट करने के बाद वहां पर पूरा अकाउंट एक्टिवेट किया करें, उसके अंदर आपका Aadhaar card, PAN card, bank की पासबुक, वो सारी चीजें आप देखें। और चैनल के ऊपर हमारे जो YouTube चैनल है उसके ऊपर भी मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, जहां पर आपको Mutual Fund की ये प्लेलिस्ट देखने को मिल जाएगी यहां पर, जिसके अंदर मैंने बता रखा है कि किस तरीके से आप SIP रजिस्टर कर सकते हो, ये आप देख लेना। उसके बाद फिर आप मुझे कॉल कर सकते हो। ये मेरा नंबर है, Manoj Mor मेरा नाम है, ये मेरा फोन नंबर है, Hisar (Haryana) का मैं रहने वाला हूँ। ये हमारी वेबसाइट है, वेबसाइट पे टाइम दिया करो अपने हाथ से खुद। आप यहाँ पर, अ, कितनी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, कितने साल के लिए करना चाहते हैं, कितना रिटर्न मिलेगा, वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ कि क्रिएट करने के बाद आप फोन किया करें, क्योंकि मेरे पास मेरे पहले से इन्वेस्टर हैं, मुझे उन्हें भी समय देना पड़ता है, मेरे और भी काम है। तो जब आप यहाँ से जुड़ जाएंगे तो मैं आपको पूरा डिटेल में जानकारी दूंगा कि कौन सा फंड आपके लिए बेहतर है, किसके अंदर निवेश करना चाहिए, लमसम ठीक रहेगा, SIP ठीक रहेगी, या फिर पेंशन भी आप पाना चाहते हैं, आपके दिमाग में हो कि सर आज तो काम कर रहे हैं, 15-20 साल के बाद कुछ ऐसा सीन भी है क्या कि यहाँ से पेंशन भी मिलनी शुरू हो जाए, तो वो भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो सबसे पहले क्रिएट फ्री अकाउंट करें, हमारे बैक एंड एप्लीकेशन के अंदर वो दिखने लग जाएगा आपका नाम, और फिर आप मुझे बेझिझक होकर कॉल कर सकते हैं। मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। उम्मीद करता हूँ जबरदस्त जानकारी आपको दी है। सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को दबा के लाइक और शेयर कर दें।